Hello student, welcome back to another video. तो आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, हमने जो नया बैच स्टार्ट किया हुआ है 2024-25 के लिए BA फ़र्स्ट सेमेस्टर के इंग्लिश के यूनिट नंबर वन को हम आपका कंप्लीट करवा रहे हैं। इसमें डे वन की वीडियो ऑलरेडी बन चुकी है, अगर आपने नहीं देखी है तो देख सकते हैं। आज हम डे टू पढ़ने वाले हैं। इसका सिलेबस डिस्कशन ऑलरेडी हमने कर लिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिए कि आपको पढ़ना क्या है बेसिकली ओवरऑल। तो यूनिट नंबर वन में आपको English Literature के बारे में पढ़ना था, तो जिसमें पहला यूनिट जो हमने पढ़ा था यूनिट वन का डे वन, उसमें हमने श्री अरविंदो जी के बारे में पढ़ा हुआ था, वो उनका बचपन, उनका कंट्रीब्यूशन, उनका एजुकेशन, उनको कौन-कौन से प्राइजेस दिए गए, काफ़ी कुछ चीज़ें हमने पढ़ी श्री अरविंदो के बारे में। तो आज वैसे ही मुझे पढ़ना है Rabindranath Tagore के बारे में। सॉरी, यहाँ पे मैंने, अ, लिखना भूल गया। Rabindranath Tagore जी के बारे में पढ़ना है कि Rabindranath Tagore कौन थे, उनका एजुकेशन, उनके कंट्रीब्यूशन, उनके काम, इन सब चीज़ों के बारे में आज इस यूनिट में हम समझने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, आपको Rabindranath Tagore जी के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। तो इसको हमने काफ़ी कुछ स्पेसिफिक लिखा हुआ है, तो आपको एक बोर्ड पे इतना सब कुछ दिखने को मिल रहा है, बट इसमें काफ़ी कुछ, अ, चीज़ें समाई हुई है, आप समझने की कोशिश कीजिए। जैसा कि अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें ना कि Rabindranath Tagore कौन थे, तो Rabindranath Tagore was the bard of Bengal. Bard क्या होता है? Bard is the greatest personality, means कि बहुत ग्रेट पर्सनालिटी कोई हो। जैसे कि, अ, आप कह सकते हो कि, अ, रांची के बारे में, झारखंड के बारे में कि M S Dhoni is the bard of Ranchi, ये कहा जा सकता है, मतलब एक बहुत फेमस नोन पर्सनालिटी। तो Rabindranath Tagore was the bard of Bengal. वो Rabindranath Tagore was a poet, Rabindranath Tagore was a philosopher, Rabindranath Tagore was a musician, Rabindranath Tagore was the playwright, Rabindranath Tagore was painter. Means देख रहे हो, एक इंसान, एक इंसान की पर्सनालिटी में इतने सारे टाइप्स, इतनी सारी चीजें, तो डेफिनेटली वो इंसान एक महान इंसान होगा। जो इंसान पोएट भी है, फिलोसफर भी है, म्यूजिशियन भी है, प्ले राइटर भी है, पेंटर भी है, सब कुछ, इतनी ब्रॉड पर्सनालिटी थी Rabindranath Tagore जी की। अब अगर हम बात करें, इनको कहा जाता था ग्रेटेस्ट लुमिनियस, इसको भी लुमिनियस मीन्स भी होता है ये ग्रेटेस्ट, अपने आप में बहुत ज्यादा, अ, फेमस इंसान in the history of Indian literature. Indian literature की पूरी हिस्ट्री में ना इनका बहुत बड़ा नाम था। एंड कल्चरल, अ, जो है रिनेसेंस, यानी कि कल्चर को फिर से जीवित करने वाला, कल्चर से कनेक्टेड पर्सन, इनका नाम इंडिया के हिस्ट्री में काफी महानता के साथ लिया जाता है। तो Rabindranath Tagore was one of the biggest poet, philosopher, biggest social service. ये पूरा सिचुएशन, ये पूरे सिनेरियो, पूरे टाइटल्स Rabindranath Tagore के साथ अलाइंड होते हैं। आप समझ सकते हो कि एक इंसान कितनी बड़ी पर्सनालिटी लेकर के चल रहा था। अब इनके बारे में अगर थोड़ा सा और समझें तो इनको रिन्यूड किया जाता था, जाना जाता था या पुकारा जाता था गुरुदेव के नाम से, कि सभी लोग इनको गुरुदेव के नाम से जानते थे कि ये गुरुदेव है। गुरु किसको कहते हैं? जो हमें कुछ सिखाता है, जिसकी पर्सनालिटी ब्रॉड हो, जिसका ऑरा ही ऐसा हो कि यार वाह ये इंसान है।
समझ रहे हो। इनका जन्म हुआ था Rabindranath Tagore जी का 7 मई 1861 को, 7 मई 1861 को इनका जन्म हुआ। इनके फादर थे देवेंद्रनाथ टैगोर, जो कि एक रिलीजियस रिफॉर्मर थे देवेंद्रनाथ टैगोर जी। इनकी मदर थी शारदा देवी एंड इनकी वाइफ थी जो है मृणालिनी देवी। इनसे इनकी शादी हुई थी 1883 में, 22 इयर्स की एज में। ओके, इनकी मृत्यु हुई थी सेवंथ अगस्त एटी, अ, 1941, सत सात, अ, अगस्त 1941 में इनकी मृत्यु हुई थी, 7 मई को पैदा हुए थे। ओके, तो ये रहा इनका बेसिक रूप से इंट्रोडक्शन की who was Rabindranath Tagore. Okay, अब बात करते हैं Rabindranath Tagore के शुरुआती टाइम पीरियड, उनके Education के बारे में कि Rabindranath Tagore का शुरुआती जीवन कैसा रहा, उनका Education कैसा रहा। तो he was the youngest from the 13 children of his parents. वो अपने माता-पिता की सबसे छोटी संतान थे 13 संतानों में से, यानी कि ये 13वें नंबर के, अ, बच्चे थे अपने माता-पिता के। Since his mother passed away spent most of the time with the servants. इनकी, अ, माँ की जो मृत्यु थी ना, वो काफ़ी शुरुआती टाइम पीरियड में ही, इनके ज-, जन्म के थोड़े दिनों के बाद ही उनकी माँ की मृत्यु हो गई थी। तो उनका जो सेवरल टाइम बीता ना, मैक्सिमम टाइम इनका बीता है नौकरों के बीच में, क्योंकि वही उसकी देखभाल करते थे। He never loved school education. उन्हें कभी भी ये स्कूल वाला Education पसंद ही नहीं था कि जा करके पूरे दिन पढ़ रहे हैं, कि घंटी चल रही है, ऐसा हो रहा है, वैसा रहा है। ही नेवर लाइक्ड। उनके लिए घर पे ही ट्यूटर्स रखे गए थे कि घर पे आकर के ही ट्यूटर्स इनको पढ़ा के जाते थे। इन्होंने यहाँ से क्या-क्या चीज़ें सीखी, लिटरेचर, History, फिलोसफी, म्यूजिक, ये सारी चीज़ें इन्होंने घर पे ही सीखी। घर पे आकर के ट्यूटर्स इनको पढ़ाते थे, लिटरेचर हो, History हो, फिलोसफी हो, म्यूजिक हो, ये सब चीज़ें इनको घर पे ही पढ़ाई जाती थी। He went to University of London, uh, जो है Brixton in England to study the law and become barrister. वो यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन गए ब्रिजटन में एंड इंग्लैंड में जाकर के इन्होंने STUDY किया लॉ का, लॉ के बारे में पढ़ा, कानून के बारे में पढ़ा और बैरिस्टर बन करके वापस इंडिया आते हैं। ओके, तो ये इनका पूरा बेसिक Education सिस्टम रहा। अब इन Education सिस्टम के बल पर इन्होंने काफी कुछ कंट्रीब्यूशन दिया इस कंट्री को। अब उनके कंट्रीब्यूशंस में क्या-क्या चीजें आप देख सकते हो, समझ सकते हो। तो ये देखो, he wrote not only poems, उन्होंने केवल पोएम्स नहीं लिखे, और क्या लिखा इन्होंने, but also drama, novels, essay. इन्होंने ड्रामा भी लिखा, नॉवेल्स भी लिखा, एसे भी लिखा, बहुत सारी चीजें इन्होंने लिखी। Also awarded by Nobel Prize for literature of his work Gitanjali in 1913. 1913 में इनको नोबेल प्राइज दिया गया। किस लिए दिया गया? उन्होंने जो अपनी बुक लिखी हुई थी गीतांजलि, तो गीतांजलि एक पोएटिक बुक थी, इसके लिए इनको 1913 में, अ, नोबेल प्राइज दिया गया। समटाइम्स हम कंफ्यूज हो जाते हैं 1913 को देख करके। 1910 में गीतांजलि पब्लिश हुई थी, लेकिन 13 में नोबेल प्राइज दिया गया था। The British crown awarded him, uh, as the title of knighthood. British, uh, crown जो था, जो अंग्रेजी शासन था ना, उन्होंने इस, इनको क्या किया था, नाइटहुड के नाम से एक टाइटल दिया हुआ था कि he is the knighthood of India. Okay, लेकिन क्या हुआ कि he return this title after Jallianwala Bagh. Jallianwala Bagh हत्याकांड जब हुआ उसके बाद इन्होंने टाइटल वापस कर दिया कि I don't, uh, need any title, जो हमारे लोगों को मारते हैं उन लोगों से मुझे किसी भी टाइटल की, किसी भी तरह की चीजों की कोई जरूरत नहीं है, और उन्होंने रिटर्न कर दिया।
Compose 2230 songs, 2230 songs इन्होंने कंपोज किया। एंड एज और इन सब, अ, जो सॉन्ग्स हैं इनको जाना जाता है रविंद्र संगीत के नाम से। मतलब एक तरीके से एक जैसे एल्बम होता है ना आज के टाइम में, एक एल्बम में इतने गाने निकले, तो ऐसे 2230 सॉन्ग्स का Rabindranath Tagore का एक एल्बम है रविंद्र संगीत के नाम से। ओके, इन्होंने स्टैब्लिश किया Shanti Niketan as an school in small town of Bolpur, अ, जो कि वेस्ट बंगाल में है, और बाद में ये हो गया एक यूनिवर्सिटी भी बन करके। ओके, इन्होंने शांति निकेतन नाम का एक स्कूल स्टैब्लिश किया था वेस्ट बंगाल के बोलपुर गांव में, एक छोटा सा गांव है। बाद में ये च-, जो शांति निकेतन था ना, ये एक बड़े यूनिवर्सिटी के रूप में सामने आता है। ओके, तो ये इनके कुछ कंट्रीब्यूशंस हैं जो इन्होंने देश के लिए किया था। अब उनके काफी, अ, इंपॉर्टेंट काम भी हैं, हिज फेमस वर्क्स, उनके बहुत सारे काम किए हैं, जैसे कि इन्होंने चित्रा लिखा, अ, जो कि पब्लिश हुई 1913 में, इन्होंने वाल्मीकि प्रतिभा लिखा 1881 में, इन्होंने गोरा लिखा 1910 में, गीतांजलि लिखी 1910 में, द पोस्ट ऑफिस इन्होंने लिखा 1914 में, द विक्स इन्होंने लिखा 1921 में, the home and the world लिखा इन्होंने 1910 में। तो इस तरह से इतने सारे इन्होंने काम किए ना कि इनकी जो पर्सनालिटी थी वो बहुत ब्रॉड पर्सनालिटी होकर के निकल-, निकलती है, क्योंकि इसमें केवल पोएम ही नहीं है, पोएम गीतांजलि है, लेकिन और सारी चीजें क-, कहीं पर आप देखने को मिलेगा आपको नॉवेल्स, कहीं ड्रामा देखने को मिलेगा, कहीं म्यूजिक, कहीं प्ले राइटर, काफी कुछ चीजें आपको इनकी पर्सनालिटी में देखने को मिलेगी। तो he was one of the biggest personality of West Bengal and, uh, almost the India, क्योंकि इनका बहुत इज्जत किया जाता था, बहुत वैल्यू थी इनका, अपने लिटरेचर में बहुत ज़्यादा पकड़ थी। इन्होंने काफ़ी कुछ काम किया देश को आगे ले जाने के लिए। हमारे देश का जो राष्ट्रगान है जन गण मन, वो भी इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। तो अपने आप में इनकी बहुत भूमिका रही है एंड, uh, आगे भी हमको इनको, इनके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ना है, इनके कार्यों के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ना है। तो आई होप ये वीडियो तुम्हें समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel. If you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आने वाली वीडियोज का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।